इस ऑनलाइन क्लास में मैं समस्त विद्यार्थियों का स्वागत करता हूँ। आइए हम सभी लोग माता सरस्वती जी के चरणों में प्रणाम करते हुए अपने अध्ययन कार्य को आगे बढ़ाते हैं। महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखित संस्मरणात्मक रेखा चित्र जिसको कि हम आज पढ़ने वाले हैं, भक्ति नामक शीर्षक से आपके सामने प्रस्तुत है। भक्तिन कैसी हैं? छोटे कद, लंबाई ज़्यादा नहीं है, दुबली शरीर वाली, दुबली पतली है। भक्तिन अपने पतले होठों के कोनों में दृढ़ संकल्प और छोटी आँखों में एक विचित्र समझदारी लेकर, संकल्प भी है, समझदारी भी है। जिस दिन पहले पहले मेरे पास आ उपस्थित हुई थी, तब से आज तक एक युग का समय बीत चुका। बताइए, एक युग में हजारों हजारों वर्ष होते हैं और वो बात ये कह रही हैं कि एक युग का समय बीत चुका है, तो इस कहने के पीछे कुछ कारण है, जो कारण महा महादेवी वर्मा जी की पात्र उस भक्ति से जुड़ा हुआ है। पर जब कोई जिज्ञासु उसके इस संबंध में प्रश्न कर बैठता है, तब वह पलकों को आधी पुतलियों तक गिराकर और चिंतन की मुद्रा में ठुड्डी को ऊपर उठाकर विश्वास भरे कंठ से उत्तर देती है। यानी जब इस बारे में कोई भक्ति से पूछता है तुम कितने दिन से महादेवी वर्मा के पास में हो, तो वो कैसे बताती थी? तुम पचै का का बताई, यही पचास बरिस से संग रहित है। इसका अर्थ हुआ, आप लोगों को मैं क्या बताऊं, ये पचास साल हो गया जब से मैं महादेवी के साथ में रहती हूँ। जब वो पढ़ी लिखी नहीं है तो पचास साल का मतलब वो भी वो नहीं समझती है। वो चाहे आए हुए उसको दो चार महीना ही हुआ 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 हो, परंतु वह पचास साल बताती है, क्योंकि उसको पचास साल से कोई मतलब नहीं, उसका अर्थ वो नहीं समझती है। पचास साल कितना बड़ा होता है इसका कोई उसे हिसाब नहीं लगाना है। इस हिसाब से मैं पचहत्तर की हुई, यानी उस भक्तिन के इस जोड़ के हिसाब से, अनुभव के हिसाब से महादेवी वर्मा की उम्र पचहत्तर साल की हो गई। पचहत्तर की ठहरती हूँ और वह सौ वर्ष की आयु भी पार कर जाती है, जबकि सौ वर्ष की आयु पार करने वाली क्या सेवा करेगी, क्या नौकरानी का काम करेगी। लेकिन जब वो अनपढ़ है तो वो अपने अंदाजे से बात बोलती है, वो उसका क्या अर्थ है लोग समझने वाले समझें। पता हो भी तो संभवतः वह मेरे साथ बीते हुए समय में रत्ती भर भी कम न करना चाहेगी। अगर ये जानकारी भी होती तो वो मेरे साथ जो समय बीता उसमें एक रत्ती, एक अंश, एक छोटा टुकड़ा भी कम नहीं करना चाहती। वो बड़ी खुश है मेरे साथ रहकर। ये तो विश्वास होता जा रहा है मुझे तो विश्वास होता जा रहा है कि कुछ वर्ष तक पहुँचा देगी, चाहे उसके हिसाब से मुझे 150 वर्ष की असंभव आयु का भार क्यों न ढोना पड़े। यानी महादेव वर्मा को विश्वास है कि ऐसे ही रहा तो कुछ दिन बाद वो अभी जो कहती है यही पचास साल से रहते हैं, अगर वो सुन गई कि पचास साल से बड़ा सौ साल होता है तो कुछ दिन बाद जब लोग पूछेंगे तो ये भी कह सकती है कि मैं सौ साल से महादेवी वर्मा के साथ रहती हूँ। भले ही उसके हिसाब से मेरी उम्र यानी महादेवी वर्मा की उम्र डेढ़ सौ साल हो जाए, जो कि उतना जीना ही असंभव होता है, लेकिन वो कह तो देगी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। सेवक धर्म में हनुमान जी से स्पर्धा करने वाली भक्तिन किसी अंजना की पुत्री न होकर एक अनाम धन्या गोपालिका की कन्या है, नाम है लक्ष्मीन अर्थात लक्ष्मी। सेवक धर्म इतना बेहतरी से निभाती है कि मानो हनुमान जी से वह बराबरी कर रही हो, स्पर्धा कर रही हो, प्रतियोगिता कर रही हो। बड़ी ही श्रद्धा के साथ सेवक धर्म को निभाने वाली है, लेकिन वह हनुमान जी की तरह माता अंजना की पुत्री नहीं है। ऐसा नहीं हनुमान जी की बहन वगैरह इसलिए ऐसा करे, ऐसा नहीं है, बल्कि अनाम धन्या माने वह जिसका स्वयं का नाम ही उसके जीवन से नहीं जुड़ सका। नाम कुछ और है, जीवन की हालात कुछ और है। जैसे किसी का नाम सुखराम हो, जिंदगी में खाने तक को अटा नहीं। नाम नयन सुख है, दोनों आंख से दिखता ही नहीं, ऐसी कुछ हालत हो जाए जिसको कहेंगे आ नाम धन्या, जो अपने नाम से अपने जीवन की घटनाओं में धन्य नहीं हुई, नहीं जुड़ सकी, अनाम धन्या। ऐसी गोपालिका यानी गाय भैंस चराने वाले की एक लड़की है, उसका नाम रखा गया लक्ष्मीन और परम गरीबी में डूबी हुई है। पर जैसे मेरे नाम की विशालता मेरे लिए दुर्वह है। महादेवी वर्मा कहती है मेरे नाम की जो विशालता है, मेरे नाम का जो अर्थ है, मेरे लिए वह धारण करने योग्य नहीं है। महादेवी यानी बड़े मान सम्मान प्राप्त एक सम्मानित महिला बसरते मेरे खुद के घर में मुझे क्या दुख झेलने पड़े केवल मैं जानती हूँ। मेरा नाम भी जितना विशाल है उसका उल्टा मैं उतनी ही जीवन में दुखी रही। वैसे ही लक्ष्मी की समृद्धि भक्तिन के कपाल की कुंचित रेखाओं में नहीं बच सकी। लक्ष्मी नाम था और जिस तरह से लक्ष्मी समृद्ध होती हैं, धन से संपन्न होती हैं, ऐसी कोई संपन्नता उसकी जीवन में नहीं थी। यानी कपाल कुंचित रेखाओं में माने मस्तक की रेखा को भविष्य रेखा कहते हैं, तो उसके भविष्य में, उसके जीवन में ऐसी कोई संपन्नता नहीं थी। वैसे तो जीवन में प्राय सभी को अपने नाम का विरोधाभास लेकर जीना पड़ता है। महादेवी वर्मा का मानना है अक्सर लोग अपने नाम का विरोधाभास लेके जीते हैं, जो भी नाम होता उसका उल्टा ही जीवन में होता है।
पर भक्तिन बहुत समझदार है, क्योंकि वह अपना समृद्धि सूचक नाम किसी को बताती नहीं। भाई नाम लक्ष्मी है और एक एक दाने को मोहताज है, ऐसा नाम वो किसी के सामने व्यक्त नहीं करती। केवल जब नौकर की खोज में आई थी तब ईमानदारी का परिचय देने के लिए उसने शेष इतिवृत्ति यानी अपनी कहानी के साथ यह भी बता दिया, इस प्रा, पर इस प्रार्थना के साथ बताया था कि मैं कभी इस नाम का उपयोग न करूँ। माने लक्ष्मी नाम से मैं कभी उसको न बुलाऊं, कोई और नाम रख लूँ जो मुझे अच्छा लगे उस नाम से मैं बुलाऊं, क्योंकि मेरी जीवन की हालात और मेरा नाम दोनों जो है बड़ा विरोधी हैं, इसलिए मैं उस नाम से न बताऊं। ईमानदारी का परिचय देना था कि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, इसलिए उसने अपना वास्तविक नाम बताया था। उपनाम रखने की प्रतिभा होती, प्रतिमा नहीं प्रतिभा शब्द है, उपनाम रखने की प्रतिभा होती तो मैं सबसे पहले उसका प्रयोग अपने ऊपर करती। अगर मुझमें ये क्षमता होती कि मैं उपनाम रख पाती तो उसका प्रयोग मैं अपने ऊपर करती, पहले अपना ही नाम बदलती। इस तथ्य को देहातिन क्या जाने, वह देहात में रहने वाली स्त्री इस मेरे मर्म को कहाँ जान पाती। इसी से जब मैंने कंठी माला देखकर उसका नया नामकरण किया तब वह भक्तिन जैसे कवित्वहीन नाम को पाकर भी गदगद हो उठी। मैंने उसका नाम गले में कंठी वगैरह पहनी हुई थी, माला वगैरह पहनी हुई थी, तो मैंने भक्तिन रख दिया। और यह नाम कवित्वहीन है, यानी किसी विशेष अर्थ से हट के है, लेकिन ऐसा नाम पाकर के भी वो बड़ी खुश हुई। भक्तिन के जीवन का इतिवृत्ति बिना जाने हुए उसके स्वभाव को पूर्णतः क्या अंशतः समझना भी कठिन होगा। जब तक जीवन के पूरे वृत्तांत को नहीं समझ लिया जाए, सुन लिया जाए भक्तिन के, तब तक उसके स्वभाव को जान पाना बड़ा मुश्किल है। वह ऐतिहासिक झूसी में गांव प्रसिद्ध, ऐतिहासिक प्रसिद्ध गांव है झूसी, उसी में एक अहीर सूरमा की इकलौती बेटी ही नहीं, वह एक अहीर हैं जिनकी लड़की है, इकलौती लड़की है, और कुछ दुख है। विमाता की किंवदंती बन जाने वाली, एक तो इकलौती लड़की है, बेट भाई वगैरह है नहीं, बेटा है नहीं इसके पिता के पास, और विमाता की किंवदंती बन जाने वाली ममता की काय में भी, और सौतेली माँ से इसका बचपन पला बढ़ा हुआ है। इसके बचपन में सौतेली माँ ले आई गई और दुख की बात हुई। तो किंवदंती का अर्थ है लोगों द्वारा जानी गई या लोगों द्वारा कही गई, लोग इसे सौतेली माँ के द्वारा पालित, पिता की इकलौती पीड़ा को बर्दाश्त करने वाली, पीड़ित जीवन बिताने वाली के रूप में ही जानते थे। ममता की काय में भी पली। कैसी ममता की शरीर में पली है, जो मैंने आपको बताया कि सौतेली माँ ने पाला है। सौतेली माँ कहा जाता है कि कभी भी सुखकर तो नहीं ही होती। ये एक विडंबना ही होगी कि कोई सौतेली माँ भी बहुत स्नेह करने वाली हो, वरना सौतेली माँ कभी स्नेह करने वाली नहीं होती। पाँच वर्ष की वय में उसे हड़िया ग्राम के एक संपन्न गोपालक की सबसे छोटी पुत्रवधु बनाकर पिता ने शास्त्र से दो पग आगे रहने की ख्याति कमाई। तो पिता ने क्या किया, हड़िया नामक गाँव में एक धन दौलत से संपन्न गोपालक था, एक यादव था, गाय वाय चराने वाला था। जब ये भक्तिन बेचारी पाँच साल की ही थी, छोटी सी थी, बच्ची थी, तो उस गोपालक की पुत्र वधु बना दिया, पतोहू बना दिया, यानी भक्तिन की शादी कर दी। शास्त्र में जो लिखा था उससे भी दो कदम आगे इसने चल के यश कमा लिया। मतलब अपने मन में बड़ा प्रसन्न हुआ, बड़ा ख्याति उसको मिली, ऐसा उसे लगा कि मैं जितने उम्र में शादी करने की बात उचित कही जाती उससे भी पहले मैंने शादी विवाह करके निपटा दिया। और नौ वर्षीय युवती का गौना देकर भी माता ने। और सौतेली माँ ने एक और गजब का काम किया, तब गौना यानी लड़की की विदाई ससुराल की तरफ जो होती थी वो विवाह के दो चार छः साल बाद होती थी, तीसरे में, पाँचवें में, सातवें में, नौवें में, जैसा भी दिया जाए। तो पाँच ही साल की बच्ची का जब विवाह हुआ तो कम से कम विदाई ही ऐसे समय पे होती जब वो किसी कुछ समझने लायक हो जाती, घर परिवार की समझ उसको आ जाती। लेकिन नहीं, नौ वर्ष की एक छोटी कन्या, लेकिन ये व्यंग्य में लिखा गया है नौ वर्षीय युवती, नौ वर्ष की लड़की को युवती कहना भी उचित नहीं होगा। युवती माने युवा स्त्री, जवान स्त्री। माँ ने उस नौ वर्ष की बालिका को युवती के स्वरूप में देखा और उसको गौना दे करके बिना मांगे पराया धन लौटाने वाले महाजन का पुण्य लूटा। माने उसको ऐसा एहसास हुआ जैसे कोई सेठ जिससे उधार लिया गया हो, बिना मांगे ही उसके जब उसका पैसा लौटा दिया जाए तो जितनी प्रसन्नता होती है उतनी प्रसन्नता उसे मिली। उसे लगा कि मैंने बहुत बड़ा पुण्य काम कर लिया। पिता का उस पर अगाध प्रेम होने के कारण स्वभावतः ही ईर्ष्यालु और संपत्ति की रक्षा में सतर्क विमाता ने उसके मरणांतक रोग का समाचार तब भेजा जब वह मृत्यु की सूचना भी बन चुका था। पिता भक्ति से बहुत गहरा प्रेम करता था और जो सौतेली माँ थी भक्तिन की वो ईर्ष्या से भरी हुई थी। तो उसने जब भक्तिन के पिता को एक ऐसा रोग हो गया जो मृत्यु पर ही खत्म होने वाला था, तो इस सूचना को भी सौतेली माँ ने भक्तिन के पास तब पहुंचवाया जब उसने देखा, यानी जब वो जब तक सूचना वो पहुंचती भक्तिन के पास तब तक उसका पिता मर भी चुका था। ऐसे समय में पहुंचवाया उस सूचना को। रोने पीटने के अपशकुन से बचने के लिए सास ने भी, और सास के पास जब ये समाचार गया तो सास को लगा भी ये रोएगी पीटेगी कि पिता बीमार हैं, ये वो जो भी है, तो इसलिए उसने भी अपने बहू को उचित बात नहीं बताई।
उसे कुछ नहीं बताया। बहुत दिन से नैहर नहीं गई, सो जाकर देख आवे। ये कह दिया, बहुत दिन से तुम मायके नहीं गई हो, जाके एक बार मायके का हालचाल ले आओ। यही कहकर और पहना उड़ाकर सास ने उसे विदा कर दिया। इस अप्रत्याशित अनुग्रह ने उसे पैरों में जो पंख लगा दिए थे। ये भक्तिन को ये उम्मीद नहीं थी कि हमारी सास कहेगी कि जाओ तुम्हारे, तुम अपने माता पिता से भेंट मुलाकात कराओ, बड़ा दिन हो गया है, मायके नहीं गई हो। ये अप्रत्याशित, बगैर चाहा हुआ, जो सोचा नहीं था इसने, ऐसी कृपा इसको लगा कि सास कर रही इसके, इसे क्या पता कि सासू मेरे पिता के मरने वाले बात को छुपाए रही है। और इसके पैरों में मानो पंख लग गया, बड़े ही गति के साथ अपने मायके की तरफ़ गई, लेकिन वे पंख जो लगे थे पैरों में, वो जो तेजी थी पैरों में, गाँव की सीमा में पहुँचते ही झड़ गए। यानी जब गाँव की सीमा में पहुँची तो वास्तविक समाचार प्राप्त हुआ और सारी तेजी गायब हो गई। हाय लक्ष्मीन, अब आई कि अस्पष्ट पुनरावृत्तियाँ और स्पष्ट सहानुभूति दृष्टियाँ उसे घर तक ठेल ले गईं। बार बार लोग कहते थे, अरे लक्ष्मी, अब आने का क्या मतलब है? पहले आई होती जब तुम्हारा पिता बीमार था, अब तो मर गया, अब आने का क्या मतलब है? ये अस्पष्ट पुनरावृत्तियाँ, ऐसी बात लोग बार बार कह रहे थे और स्पष्ट सहानुभूतिपूर्ण दृष्टियाँ और लोगों की निगाह बड़ी सहानुभूतिपूर्ण थी, उससे इसे लगा कि कुछ न कुछ तो गड़बड़ है और यह मानो ये सहानुभूतियाँ इसको धक्का दे करके इसके घर तक पहुँचा दी। पर वहाँ न पिता का चिन्ह शेष था, न विमाता के व्यवहार में शिष्टाचार का लेश। वहाँ पे पहुँची तो पिता का कोई चिन्ह शेष नहीं बचा था, यानी पिताजी की शरीर, पार्थिव शरीर को भी अंतिम संस्कार के हवाले करा गया, कर दिया गया था। और जो सौतेली माँ थी, उसके व्यवहार में कोई शिष्टाचार का एक अंश भी नहीं बचा हुआ था। दुख से शिथिल और अपमान से जलती हुई वह उस घर में पानी भी बिना पिए उल्टे पैरों ससुराल लौट पड़ी। और वो इतनी दुखी हुई कि पानी तक नहीं पिया मायके में और वापस ससुराल की तरफ़ लौट पड़ी। सास को खरी खोटी सुनाकर उसने बीमाता पर आया क्रोध शांत किया। सास को खरी खोटी सुनाया ताकि सौतेली माँ पे आया हुआ क्रोध सास पे निकाल दिया और पति के ऊपर गहने फेंक फेंक कर उसने पिता के चिर विछोह की मर्म व्यथा व्यक्त की और गहनों को निकाल निकाल कर पति के ऊपर फेंका, जिससे ये लगा कि पिता का जो चिर वियोग वियोग है, विछोह है, विछोड़ना है, इसका दर्द कितना गहन है, कितना गहरा है, इसको उसने स्पष्ट किया। जीवन के दूसरे परिच्छेद में भी सुख की अपेक्षा दुख ही अधिक है। उसका दूसरा जीवन का भाग जो उसमें सुख कम है, दुख बहुत ज़्यादा है। जब उसने गेहूँ रंग की और बटिया जैसे मुख वाली पहली कन्या के दो संस्करण और कर डाले, गेहूँ कलर, गोरी नहीं है लड़कियाँ, काली नहीं है लेकिन गोरी भी नहीं है, नॉर्मल रंग है, बटिया जैसे मुख वाले, छोटे छोटे मुख वाली लड़कियाँ। और उस लड़की की दो संस्करण, दो और, यानी तीन तीन लड़कियाँ जन्म ले ली इसके उधर से। तब सास और जिठानियों ने ओंठ बिचका कर उपेक्षा प्रकट की। तो सास और जिठानियों ने मुँह बिचका बिचका करके, ओंठ बिचका बिचका करके, ओंठ बना बना करके इसकी उपेक्षा की, अपमान किया। उचित भी था और उस माहौल के हिसाब से ठीक था, ये व्यंग्य है, क्योंकि सास तीन कमाऊ वीरों की विधात्री बनकर, क्योंकि सास के पास तीन तीन बेटे थे और पुत्र वधु के पास तीन तीन बेटी और तीन बेटों की माँ जो कि कमाने वाले बेटे हैं, ऐसे की माँ बनकर मचिया के ऊपर विराजमान पुरखिन के पद पर अभिषिक्त हो चुकी थी। इनकी सास जो थी, तीन बेटे कमाऊ थे, वो आराम से चारपाई पे बैठ करके आनंद मनाती थीं और पुरखिन कहलाती थीं कि बुजुर्ग हैं, वृद्धा हैं, भाई अब इनकी सेवा होनी चाहिए, कुछ भी नहीं करती करती थी। और भक्ति ने एक तीन तीन बेटी को जन्म दे दी है तो उसको क्यों ना अपमान मिले। ये समाज की एक गंदी मानसिकता है कि ऐसा अगर हो गया तो उसमें भक्तिन का क्या दोष, और इस पर अगर अपमानित कर रहे हैं लोग तो ये तो बहुत बड़ी गलती है उस समाज की, उस लोगों, उन लोगों की। और दोनों जिठानियाँ काक भुसुंडी जैसे काले लालों की क्रमबद्ध सृष्टि करके इस पद के लिए उम्मीदवार थी। और जो पुरखिन का पद सास को मिला है, भक्तिन की दोनों जिठानियों को भी मिल जाएगा, क्योंकि दो दो बेटे उनके काले काले मुख वाले जो हैं कौवे जैसे, वो काक भुसुंडी माने कौवे जैसे, कौवे जैसे एकदम जले सकल वाले दो दो बेटे उनके जन्म ले लिए हैं जिठानियों के, इसलिए वो भी पुरखिन के पद पर अभिषिक्त होंगी। और ये भक्तिन बेचारी के तीन ठो लड़की ही पैदा हुई है, इसलिए इसको दुख होगा या इसको व्यंग्य सुनाया जाएगा या इसको उचित मान सम्मान नहीं मिल पाएगा। ये गड़बड़ हो गई। छोटी बहू के लीक को छोड़कर चलने के कारण उसे दंड मिलना आवश्यक हो गया। छोटी बहू ने लीक छोड़कर चलने का काम किया, यानी सबको पुत्र पैदा होते थे, इसके उधर से पुत्री का जन्म हो गया, इसलिए उसको दंड मिलेगा। क्या दंड मिलेगा? सामाजिक दंड मिलेगा। क्या दंड मिलेगा? घर परिवार उसका मान नहीं करेंगे, खाने पीने हर चीज में उसका अपमान होगा। जिठानियां बैठकर लोग चर्चा करती। परिणाम क्या हुआ? ये जिठानियां जो थी वो बैठ करके केवल चुगली चाई करती, इधर का उधर जोड़ती, फालतू की बात करती। उनके कलूटे लड़के धूल उड़ाते, वह मट्ठा फेरती, कूट वह मट्ठा फेरती, कूटती, पीसती, रांधती और उनकी नन्ही लड़कियां क्या करती आगे बताएंगे। जिठानियां आराम से खाली बैठ के मजे लेती और बेचारी भक्तिन जो है मट्ठा मारती, कूटने पीसने का काम वही करती, खाना पकाने का काम, रांधना माने खाना पकाने का काम, कूटती पीसती माने धान कूटना, गेहूँ पीसना इत्यादि काम सब करती। और जिठानियों के लड़के काले कलूटे भले थे, लेकिन केवल धूल उड़ाते, मौज लेते, ज़िंदगी की मौज मस्ती, बचपन का आनंद लेते, वो लोग कोई काम नहीं करते। और भक्तिन की छोटी छोटी बच्चियाँ बेचारी वो क्या करती, गोबर उठाती, गोबर बीनती, कंडे पाथती, उपले कंडे जो भी कह लीजिए, उनको पाथती यानी बनाती। जिठानियाँ अपने भात पर सफ़ेद राब रख कर गाढ़ा दूध डालती। जिठानियों के खाने में चावल रखा जाता, उसके ऊपर राब डाली जाती, यानी माड़ राब, चावल का गाढ़ा भाग लिक्विड के रूप में जो होता है, और उसके ऊपर दूध डालती और आराम से खाना खाती और अपने गुड़ की डली के साथ कठौती में मट्ठा पीती और गुड़ का पार्ट लेकर के, गुड़ का छोटा सा टुकड़ा लेकर के आराम से मट्ठा पीती। और उसकी लड़कियाँ यानी भक्तिन की लड़कियाँ चने बाजरे की घुघरी चबाती। भक्तिन की लड़कियों को चने और बाजरे की घुघरी दे जा, दे दी जाती। वे बेचारी न तो प्रेम पाती, न तो खाने पीने की चीज़ों को अच्छे ढंग से प्राप्त कर पाती। इस दंड विधान के भीतर कोई ऐसी धारा नहीं थी जिसके अनुसार खोटे सिक्कों की टकसाल जैसी पत्नी के पति को विरक्त किया जा सकता है। ये जो दंड विधान था, इसमें ऐसा कोई जुगाड़ नहीं था कि पति से भी इसको परेशान करवाया जाता, खोटे सिक्कों की टकसाल जैसी पत्नी के पति को विरक्त किया जाए। यानी वो जो खोटे सिक्के के रूप में वे लोग थे जो भक्तिन को परेशान किया करते थे, उनका इसमें बस नहीं चलता था कि पति से भी उसको दंडित करवाएं। बस वो लोग खुद तो बहुत परेशान करती थी, लेकिन भक्तिन की भाग्य इतनी अच्छी थी कि उसका पति उसे स्नेह करता था, उसे कुछ भी परेशान नहीं करता था। सारी चुगली चबाई की परिणति उसके पत्नी प्रेम को बढ़ा करके ही होती। जितनी चुगली चाय होती, हर चुगली के बाद उसका पति उसको और मानता। जिठानियां बात बात पर धमाधम पीटी कूटी जाती और जिठानियां अपने पति से चुगली चाई करने के नाते बार बार खूब ठोकी पीटी जाती, यानी उनकी धुलाई हो जाती, धौल धप्प हो जाती, मार पीट खाती। पर उसके पति ने उसे कभी उंगली से भी नहीं छुआई, कभी उंगली भी नहीं छुआई। लेकिन भक्तिन के पति ने उसे कभी मारा पीटा नहीं। वह बड़े बाप की बड़ी बात वाली बेटी को पहचानता था, यानी उसका पिता बड़ी बात सिखाया हुआ है, सम्मानित है, इस बात को जानता था। भक्तिन का हृदय कैसा है इस बात को उसका पति पहचानता था। इसके अतिरिक्त परिश्रमी, तेजस्विनी और पति के प्रेम, पति के प्रति रोम रोम से सच्ची पत्नी को वह चाहता भी बहुत रहा होगा। ऐसा लगा कि पति को चाहने वाली है भक्तिन, और उस भक्तिन को बहुत ज़्यादा स्नेह करता था उसका पति, इसलिए कभी उसको मारता पीटता नहीं था।
क्योंकि उसके प्रेम के बल पर ही पत्नी ने अलगौझा करके सबको अंगूठा दिखा दिया और भक्तिन ने जब जाना वो जिठानियाँ परेशान करेंगी तो उसने अलग कर लिया अपना हिस्सा और सबको अंगूठा दिखा दिया, जाओ तुम लोग अब अपनी चुगली चाय उधर ही करती रहना, हम अपने पति को लेकर अलग हो जाती हैं। काम वही करती थी, इसलिए गाय, भैंस, खेत, खलिहान, अमराई के पेड़ यानी आम के पेड़ आदि के संबंध में उसी का ज्ञान बहुत बढ़ा चढ़ा था। उसने छांट छांट कर ऊपर से असंतोष की मुद्रा में, तो भक्तिन ने बंटवारे में क्या किया, छांट करके पेड़ों को अपनी तरफ कर लिया और असंतोष जैसा भाव चेहरे पे दिखाया, अरे चलो ये बेकार, इसको हम ले लेते हैं, कह के अच्छे अच्छे पेड़ों को अपनी तरफ कर लिया। असंतोष की मुद्रा के साथ और भीतर से पुलकित होते हुए जो कुछ लिया वह सबसे अच्छा भी रहा। बाहर से दिखाती कह रहे जो बेकार वो मैं ले रही हूँ, अंदर से खुश होती चलो मैं अच्छा वाला चुन ले रही हूँ। ऐसा करती हुई अच्छी चीज़ों को उसने अपने पास रख लिया। और इसके साथ ही परिश्रमी दंपति के निरंतर प्रयास से उसका सोना बन जाना भी स्वाभाविक हो गया। और दोनों पति पत्नी इतने परिश्रमी थे कि उनके प्रयास के कारण वह संपूर्ण चीज़ें सोना बन गईं, बड़ी प्रभावशाली बन गईं, भक्तिन के लिए लाभ देने वाली बन गईं। और इस तरह से भक्तिन ने अपना गृहस्थ जीवन प्रारंभ किया। आज का वीडियो बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद इन ऑनलाइन कक्षाओं में उपस्थित होने के लिए।